हेलो एवरीवन, welcome है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपको cholai ke laddu बनाने का एक ऐसा तरीका बताऊंगी कि जिससे चौलाई का लड्डू कोई भी बना सकता है। बनाना बहुत ही आसान है। इसे सही माप के साथ अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट cholai ke laddu आपके बनेंगे। तो ये लड्डू बनाने का जो तरीका है, बस आप इसे अच्छे से देख लीजिएगा और चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो हमें लेनी है चौलाई। जितनी मात्रा में आपको चौलाई लेनी है इतनी आप चौलाई ले सकते हैं। तो ये मैंने भुनी हुई चौलाई ली है। तो ये मार्केट में आजकल भुनी हुई चौलाई मिल जाती है। चौलाई भुनी हुई अगर हम लेते हैं तो लड्डू बहुत ही ज़्यादा जल्दी भी बनते हैं और स्वादिष्ट भी बन जाते हैं, क्योंकि घर पर अगर चौलाई भूनते हैं तो हमारी आधी चौलाई तो फूलती नहीं है और आधी ही फूलती है। तो ये मार्केट की जो चौलाई भुनी भुनाई आती है ये बहुत ही अच्छी खिली खिली रहती है। तो आप हमेशा भुनी हुई चौलाई ही घर पर लेकर आए। तो चलिए चौलाई में हम क्या चीज़ें डालते हैं, इसमें हमें डालना है गुड़। तो जितनी मात्रा में चौलाई लेनी है इतनी ही मात्रा में हमें गुड़ लेना है। दोनों की माप बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। ये मैंने आधा किलो चौलाई ली है और आधा किलो ही गुड़ लिया है। गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में कर लीजिएगा जिससे ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। गैस को ऑन करके मैंने इस पर एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में मैंने ये आधा किलो गुड़ डाल दिया है। और गुड़ में हमें पानी बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है। देख लीजिएगा आधा कप हमें इसमें पानी डालना है। और अब ये गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लगेगा। थोड़ी देर में ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जब भी हम cholai ke laddu वगैरह बनाने की सोचते हैं तो हम सोचते हैं कि लड्डू ख़राब बनेंगे, लेकिन अगर आप इस तरीके से लड्डू बनाएंगे लड्डू बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे और आप बाज़ार के लड्डू खाना तो भूल ही जाएंगे। तो जब भी आपका व्रत हो या घर में कुछ भी त्यौहार हो तो आप इस तरह से चौलाई के झटपट लड्डू बना सकते हैं। कोई भी इन्हें बना सकता है, बनाना बहुत ही आसान है। तो ये गुड़ जो है थोड़ी देर में ही अच्छे से मेल्ट हो जाता है और इसे हमें बराबर चलाते रहना है। ऐसा नहीं है कि हमने इसे चलाना बीच में बंद नहीं करना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर इतने ही गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं होता है, इसे हमें बराबर ही चलाते रहना है। और थोड़ी देर में ही ये हमारी गुड़ की चाशनी बन जाती है। तो मैं आपको बताऊंगी कि गुड़ की चाशनी किस तरह से तैयार होती है जिससे हमारे लड्डू स्वादिष्ट बनते हैं। अक्सर हम क्या गलती करते हैं कि हमारी चाशनी या तो ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है, फिर या ज़्यादा आपकी चाशनी ढीली रह जाती है। तो ये चाशनी हमें बस एक तार की बनानी है।
तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, एक बूंद प्लेट में डाल करके इस चाशनी को ऐसी आप देखेंगे चिपका कर तो एक तार सा बनना चाहिए। इतनी ही बस हमें ये चाशनी पकानी होती है और इसके बाद हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। एक तार की ही चाशनी आपको बनानी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। इसे थोड़ी देर हम ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें हम सबसे पहले चौलाई को डाल देंगे और चौलाई को डालने के बाद अब हम इसमें चाशनी डालेंगे। तो ध्यान रखिए, चाशनी बिल्कुल ज़्यादा गरम गरम नहीं डालनी है, थोड़ी सी ठंडी होने के बाद ही आपको चौलाई के अंदर चाशनी डाल देनी है। चाशनी को डाल कर के अच्छे से इसमें चौलाई में मिला देना है। जब अच्छे से चौलाई में बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए तभी हमें इसके लड्डू बांधना स्टार्ट करना है। तो ध्यान रखें, क्योंकि चौलाई में गांठें भी पड़ जाती हैं, तो इसलिए लड्डू में ये जो चाशनी है अच्छे से मिला दीजिएगा। कोई भी गांठ वगैरह या कहीं पर चाशनी ज़्यादा हो जाए, कहीं पर कम हो जाए, ऐसा आपको नहीं रखना है। तो आप किसी ऐसी चीज़ से इसे मिलाए नहीं तो आप इसको हाथों से अच्छे से मिला सकते हैं, क्योंकि हाथों से अगर हम इसको मिलाते हैं तो हाँ कहीं पर भी इसमें गांठें नहीं पड़ेंगी और कहीं पर चाशनी ज़्यादा और कहीं पर कम नहीं रहेगी। सारी चौलाई में बराबर मीठा रहेगा, बराबर चाशनी रहेगी, तभी हमारे लड्डू बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स लड्डू बनाने स्टार्ट कर दिए हैं। हाथों पर थोड़ा सा पानी लगाएंगे और पानी लगाने के बाद ही हम लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये मैंने हाथों से भी अच्छे से चौलाई को मिला दिया है, क्योंकि मुझे लग रहा था कि इसमें थोड़ा सा सूखापन सा आ रहा था, तो मैंने इसे अच्छे से मिलाया जिसमें नीचे थोड़ी तली में चाशनी बैठी हुई थी। तो थोड़ा सा हाथ पर पानी लगा लगा करके ही आपको फटाफट ऐसे लड्डू बना करके तैयार कर लेने हैं। लड्डू बनाना बहुत ही आसान है, झटपट लड्डू बन जाते हैं। Cholai ke laddu बांधते टाइम बहुत ही ज़्यादा मन लगता है, क्योंकि ये फटाफट लड्डू बन जाते हैं। तो इस तरह से हम ढेरों लड्डू बना लेंगे, क्योंकि जो ये आधा किलो जो चौलाई है, आधा किलो चौलाई में से भी बहुत ही सारे लड्डू बन जाते हैं। तो आपको जो साइज पसंद है इतने बड़े आप लड्डू बना सकते हैं। तो देखिएगा मैंने कितने सुंदर कितने सारे लड्डू बना करके तैयार कर लिए हैं। तो आप जब भी कोई आपका व्रत हो या फिर घर में कोई त्योहार हो या आपका बर खाने का मन करे तो आप झटपट चौलाई के इस तरीके से लड्डू बना सकते हैं। फ्रेंड्स कितनी जल्दी बन जाते हैं, देख लिया आपने। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।